हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी का स्वागत है। और आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ही देखें नॉलेजफुल है, आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। जैसे कि देखिए, आज हमने देखा लाइव मार्केट में हमने देखा था डबल टॉप। डबल टॉप में क्या होता है, डबल टॉप में जो आपका ऊपर वाला जो लेवल है, जैसे कि आपका ये पहला टॉप हो गया और ये आपका दूसरा टॉप हो गया, ठीक है। लेकिन आज के दिन हमने डबल टॉप को देखकर सेलिंग का प्लान किया था और वहाँ पे देखा था कि ऊपर की साइड एक सेलिंग का मूव आ सकता है। बिल्कुल उसी तरीके से मूव आया मार्केट में। अगर आपको चार्ट देखना नहीं आता, मत देखिए चार्ट को। मैं कहता हूँ कुछ ऐसे पैटर्न हैं जिस पैटर्न को आप याद कर लीजिए, या अगर आप जिस जगह ट्रेडिंग करते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर ट्रेडिंग करता हूँ, तो आप अपने स्क्रीन के सामने किसी बॉल पे, किसी दीवार पे या किसी नोटबुक में उन पैटर्नों को नोट करके रखिए। जैसे कि डबल टॉप होता है, डबल बॉटम होता है, हेड एंड शोल्डर पैटर्न होता है, ठीक है। बहुत सारे पैटर्न होते हैं, लेकिन उसमें से कुछ पैटर्न आपको याद होना चाहिए। अब देखिए आज का क्लोजिंग हमको कैसा देखने वाला। आज का क्लोजिंग अगर मैं बात करूँ तो 51,259 के समथिंग, ठीक है। कल कैसा मार्केट काम कर सकता है उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन वीडियो को आपको पूरा देखना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखिए, जे वाला जी हमारा प्राइस है, ये क्लोजिंग प्राइस है, लेकिन क्या हमने इसी जगह ओपन किया था या हमारा यही हाई था? जी नहीं, हमारा जो हाई था वो जगह 51,600 के समथिंग हमने हाई देखा, और उस हाई से अगर हम बात करें तो 350 पॉइंट हम नीचे की साइड क्लोजिंग हुए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, समझो, यहाँ पे मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसको थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ मैं, जिससे आपको क्लियरिटी समझ में आए। अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन देखिए मैं यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ, और इस ट्रेंड लाइन को लेके हम यहाँ से लेके चलते हैं, ठीक है जी। देखिए, ठीक है, इसको थोड़ा सा और ऊपर करते हैं जी आपका जी मैंने किस बेसिस पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, कल का जो कैंडल था उस कैंडल का जो हाई है उसको मैंने देखा, फिर मैं पीछे गया, जो आपका 23 तारीख का जो आपका कैंडल था उसके हाई को मैंने देखा, फिर और पीछे गया तो यहाँ पे देखिए जो 11 तारीख का देखिए कैंडल था उसके हाई को क्लोजिंग को मैंने देखा, और यहाँ पे जो आपका 7 अक्टूबर का जो आपका कैंडल था उसके मैंने यहाँ पे ओपनिंग को देखा। यानी जी तीन मैच कर रहे थे और सेम प्राइस थी एक ही 51,000, ठीक है, यहाँ पे हमको दिखाई दिया। फिर मैं क्या किया, मैंने इसके अंदर देखिए मैं गया और यहाँ पे मैंने 5 मिनट का चार्ट मैंने ओपन किया, जो मैं आपके साथ भी था, ठीक है। कल कैसा मार्केट रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं, पहले इसको अपन समझ लेते हैं। उसके बाद क्या हुआ, आज के दिन गैप अप ओपनिंग देखने को मिला और बाजार यहाँ से देखिए एक अच्छा खासा मूवमेंट करना चालू किया। जैसे इसने मूवमेंट किया तो पहले ही कैंडल अगर आप देखो तो इस टाइप की बनी है, यानी एक बहुत बुलिश कैंडल और बहुत ज़्यादा बुलिश कैंडल देखिए दो हमको देखने को मिला। उसके बाद एक रिटेस्ट दिखाई दिया। रिटेस्ट कितना, अपने लो को ब्रेक नहीं किया, इस चीज़ को नोट कीजिए, अपने लो को ब्रेक नहीं किया। यहाँ पे हम बाइंग के पोजीशन बना सकते थे, लेकिन क्या हुआ कि यहाँ पे गैप जो हमको देखने वाला उस गैप को देख के हमने काम नहीं किया। फिर उसके बाद देखिए एक और मूव हमको दिखाई दिया और इसने टॉप कहाँ पे लगाया, इस जगह पे। अब यहाँ पे आप समझो कि यहाँ पे हुआ क्या कि पहला टॉप आपका ये बना, फिर नीचे आया, फिर दूसरा टॉप बना, डबल बॉटम पैटर्न बना, लगातार सेलिंग आया, एक आपको एम पैटर्न भी यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। उसके बाद फिर से बाज़ार ऊपर गया और ये अगर आप देखो तो ट्रिपल बॉटम हमको यहाँ पे समझ आया और वहाँ से अगर आप देखो कंटिन्यू हमको सेलिंग दिखाई दी, ये चीज़ें आपको दिखाई दी। अब देखिए यहाँ पे आपके सेलर एक्टिवेट हैं, अगर सेलर एक्टिवेट नहीं होते तो सेलिंग नहीं आती, लेकिन सेलिंग आई है, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करके चल सकते हैं, अगर कल के दिन आपका इस प्राइस के नीचे जाता है जो कि आपका 51,200, 51,000 अगर ये 51,200, 51,200 के नीचे अगर ये जाता है तो फिर से हमको एक सेलिंग देखने को मिल सकती है। क्यों देखने को मिल सकती है? क्योंकि लास्ट में जो लोग बाइंग करके गए होंगे, या यहाँ पे भी अगर आप देखो इसी लेवल पे देखिए जिन लोगों ने मॉर्निंग के समय बाइंग किया हुआ उन्होंने ऑलमोस्ट यहाँ का स्टॉप लॉस रखा हुआ इस प्राइस का, ठीक है। और यहाँ पे भी अगर आप देखो इस प्राइस का हमको स्टॉप लॉस देखने को मिला हुआ। अगर ये इस लेवल को ब्रेक कर देता है तो यहाँ पे जो कल तेज़ी हमको देखने वाली, यानी आज जो हमको तेज़ी देखने वाली, ये तेज़ी आपको कहीं ना कहीं थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग दे सकती है। जिसमें अगर मैं नीचे के साइड सपोर्ट की बात करूँ तो 51,000 हमारा पहला सपोर्ट होगा, फिर इस जगह देखिए 50,800 और फिर आपका इस जगह 50,600 तक हमको यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल सकते हैं। अब यहाँ पे जैसे ही देखिए मैं आपको जो चार्ट ओपन करता हूँ और यहाँ पे चार्ट मैं आपको यहाँ पे लगा के दिखा देता हूँ 1 आवर्स का चार्ट। 1 आवर्स का चार्ट हम क्यों देख रहे हैं, ये हमारे मन में सवाल आना चाहिए। तो 1 आवर्स का चार्ट देखिए, पहला जो 1 आवर्स का कैंडल बना था वो बुलिश बना है। फिर उसके बाद अगर आप देखो एक डोजी कैंडल बना है और उस डोजी कैंडल का जो हाई है वो सेम हाई है 51,600, ठीक है। फिर उसके बाद जो आपका देखिए एक और बुलिश कैंडल बना है उसका भी हाई सेम है। उसके बाद जो एक बेरिश कैंडल बना था 1 2 3 लगातार 3 बेरिश कैंडल बने थे, उसका हाई भी सेम था।
यानी हमको यहाँ पे क्या समझ में आया कि जो हमारा लेवल है 51,600, ये हमारा एक रेजिस्टेंट का काम कर रहा है, ठीक है। अगर ये थोड़ा बहुत गैप के साथ भी ओपन हो जाता है तो फिर हमको इस जगह 1 आवर्स के चार्ट पे डबल बॉटम या डबल टॉप पैटर्न हमको फिर से बनते हुए दिखाई देंगे। जैसे कि पहला टॉप हमारा ये बना है, अगर ये गैप के साथ ओपन हो जाता है तो दूसरा टॉप हमारा यहाँ पे बनेगा। अगर ये कंसोलिडेट करके फिर नीचे आता है तो हम इस जगह भी एक सेलिंग का प्लान बना सकते हैं जो कि 51,600। अब यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि अगर गैप अप ओपन हो जाता है या एक रैली जो इस तरीके से देता है और यहाँ पे ये थोड़ा कंसोलिडेट करके अगर ये इसको ऊपर की साइड निकालेगा, मैंने इस जगह नाम लिया है कंसुलेट। कंसुलेट का क्या होता है कि जब भी अगर मार्केट इस जगह गैप के साथ ओपन हो जाता है और उसी जगह थोड़ा समय बिताता है, क्योंकि यहाँ पे क्या है डबल टॉप है, उसका सेलिंग हमको देखने को मिलेगा। जो लोग नीचे फंसे हुए हैं वो भी इस जगह प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करेंगे या अपने लॉस को रिकवर करने की कोशिश करेंगे, तो यहाँ पे सेलिंग आएगा। एक तो वो लोग हैं तो यहाँ पे सेलिंग करना चाहते हैं और एक वो लोग हैं तो यहाँ पे अपने प्रॉफिट को बुक करना चाहते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमको इस प्राइस पे सेलिंग देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे एक ही तरीका है कि अगर इसको निकालेगा, यहाँ पे जो ओपन हो कुछ समय यहाँ पे कंसोलिडेट कर फिर ऊपर की साइड निकाल दे, तो हम इसमें तेज़ी के साथ जा सकते हैं, जिसमें फिर हमको 52,000 तक के एक टारगेट ऊपर की साइड या हमको एक मूवमेंट देखने को मिल सकता है। अब निफ्टी के बारे में बात कर लेते हैं। तो निफ्टी का अगर आप चार्ट पैटर्न देखोगे, बैंक निफ्टी ठीक है, लेकिन निफ्टी का चार्ट पैटर्न देखोगे तो यहाँ पे देखिए हमको समझ में आएगा कि मॉर्निंग में जो हमको तेज़ी इस जगह देखने को मिला था, यानी अगर आप देखो जो हैमर कैंडल देखिए, यहाँ पे हैमर कैंडल देखिए बहुत अच्छा कैंडल होता है। हैमर कैंडल बताने की कोशिश करता है कि बाजार नीचे की साइड गया था, लेकिन वहाँ से एक बाइंग देखने को मिली और एक अच्छी तेज़ी हमको इस जगह दिखाई दी। तो यहाँ पे एक हैमर कैंडल बना है, हैमर कैंडल के लगातार हमको तेज़ी देखने को मिली। यहाँ पे मैंने आपको बोला भी था कि इसमें सेलिंग करने का प्रयास मत करना, ठीक है। अगर देखिए जी आपको थोड़ा बहुत नीचे की साइड मिलता है, जैसे कि आपका ये वाला जोन है जो कि आपका 24,200 के समथिंग या आपका इस जगह 24,150 के समथिंग, ये आपका बाइंग जोन है। यानी यहाँ पे आपको सपोर्ट, अच्छा सपोर्ट है, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ठीक है। कंपनियों के अच्छे नतीजे आए हैं, तो यहाँ पे हमको सपोर्ट देखने को मिलेगा और फिर उसके बाद एक मूवमेंट हमको देखने को मिल सकता है। ये नीचे सपोर्ट है, ठीक है, नीचे आप सपोर्ट का काम कर से चलता कर। अब दूसरी बात यहाँ पे क्या है कि ऊपर की साइड अगर आप देखो तो ये आपका 24,444 वाला जो लेवल है ये एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। अगर आप देखो तो बार बार देखिए इसी लेवल से हमको सेलिंग दिखाई दी, एक बार ये इसको ब्रेक करता है तो एक अच्छी तेज़ी फिर हमको यहाँ पे देखने को मिल सकती है।
प्लस यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो 5 मिनट का चार्ट भी अगर आप देखोगे तो 5 मिनट के चार्ट पे हमको क्या दिखाई दे रहा है, देखिए पहले सेलिंग आया जो कि आपका निफ्टी का था, सेम पैटर्न हमको वही देखने वाला। फिर उसके बाद इसने इस लेवल को जब we recovery करके, इसको हम कहते हैं we recovery, अगर फास्ट सेलिंग आ जाए और फास्ट बाइंग आ जाए, फिर उस बाइंग के बाद थोड़ा कंसोलेट करके अगर निकालता है तो उसको we recovery कहते हैं। यहाँ पे अगर आप देखो तो कुछ कैंडल कंसोलेट किए फिर उसके बाद निकाला है। तो ये हमारा क्या है, पहले क्या था, इस जगह हमको रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा था जो कि अब इस जगह सपोर्ट का काम करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसमें काम करके चल सकते हैं। गैप अप की कंडीशन में हमको याद रखना है कि 44,444 का एक हमारे लिए रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेक करता है तो अच्छा मूवमेंट आएगा। नीचे हमारे लिए सपोर्ट है जो कि देखिए इस जगह मैंने आपको बताया भी था कि 44,200 और 44,150 का एक हमको एक मजबूत सपोर्ट देखने को मिलता है। तो ये सिंपल सा लॉजिक था, इसको समझ के आप भी काम कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।